सब्सक्राइब अधर 24-7 एंड प्रेस्टी बेल आइकन हेलों फेंट से एक बार अधर 24-7 पर गर्मेंट जो पॉकेट दिन की शुवात सब्सक्राइब आप लिए इस पीड मैस के साथ दोस्तों इस सेशन में डिसकस करने वाले हैं एवरेज पे जो काफी कोशिन आते हैं बॉलिंग एवरेज पे तो फड़ा फट से लिंक को शेयर कर दिए वाट से प्लेग्राम फेस्बूक जहां जहां आप लोग के रीच है वहा बोलते हैं कि इस प्रिकेट इस बालर का बॉल्लिंग वाएंज 12.5 रंस ए पर विकेट या इड्रस पर विकेट बात ध्यान रहे हैं किसी बालर का बॉलिंग एवरेज ते कर वह मतलब समझेगा बात को बाल दे के एक लिकेट ना यहाँए हुआँ तो आई चलते हैं कि तरफ कोशिशन की तरफ कोशिशन की तरफ करते हैं कोशिशन की तरफ देखेंगे और जैसे कोशिशन होगा उसके अपनी अप्रोच रखेंगे तो यह हमारा कोशिशन आया है काफी इंपॉटेंट है एक्जाम के पड़ते हैं इसको बोला कहा है अक्रिकेटर हूस बॉलिंग एवरेज इस 24.85 रंस पर विकेट ध्यान रखेंगे 24.85 रंस पर विकेट टेक्स फाइव विकेट फॉर 52 रंस अपने आखरी मैच में वह पाच फिकेट लेता है बावन नन देने के बाद और इस तरह से उसका जो एवरेज इवरेज वो डिकेट होता है कितने 0.85 रंस तो बताना है तो अंतिम मैच तक उसने कितने विकेट लिये जब भी कभी याला कोशन एग्जाम में देखने को मिले हम एक बात दा है आप लोग को कि हमने क्या किया है आप एक पहल शुरू किये मतलब जो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में करते हो कि सर हमें यह नहीं आता यह नहीं आता तो सपीट मेंफ के जरिए हम आपका पोश्र पका सपीट के जरीये मेंटेंज कर एक नहीं करते हैं तो करना कि कि आज भी कमेंट बॉक्स में आप लोगों को लिखना है कि नेक्स स्पीड मैट्स में आप लोगो कौन से सेशन चाहिए तो आप उस सेशन को आप जो आप दोगे हम उसको तुरंट डिसकस करें क्यूंकि चैनल आपका ही है और अगर भी सब्सक्राइब नहीं का रखा तो प् गया है कि जो बैट क्रिकेटर है उसका बॉलिंग एवरेज हमें कितना दे रखा है 24.85 दे रखा है यह लास्ट मैच के पहले-पहले है लास्ट मैच में बावन देके दिए पांच विकेट अगर हम आवसत निकाले तो 52.5 करेंगे तो यहां पे सिंपल सी बात है कितना है आएगा तो इसका मतलब यहां पे क्या आगा 10.4 मतलब यह लास्ट मैच का बॉलिंग एवरेज है और ऐसा करने पर जो इसका ओवर ऑल एवरेज है वह 0.85 से कम हो गया मतलब पहले 24.85 से कम हो गया सिंपल सी बात है कितना है आप लोग को समझ में आ गया है तो यहां पर जेखा दिगे 24 में से 10.4 जाएगा ठीक है रही यहां पर देखा जाए 24 से 10.4 तो यहां पर कितना बचेगा 13.6 ब शाग खे सिंपल है अ घर यहां पर एपकर ऩांद के बांद हो ळूगा तो यहां पर कितना हो गया यह रेशियो बन गया आप लोग का बड़ा लोग को पता है कि 17 समझेगा बात को आप लोग को पता है यह क्या रेशियो आ रहा है आपके विकट्स का रेशियो ठीक है आपको पता है लास्ट मैच में किते विकट लिए लास्ट में पांच विकट लिए लास्ट म तो निकाल तो यहां पर फाइब आपन 17 मुल्टिकलाइब कितना होगा आप लोग का तू एटी नाइट नाइट तो देहान रखेंगा जब भी कभी याला को देखने को मिलता है केवल एक काम है की को आसान करना तो बस यह है बाकिक अगर आपको बेसिक पर नाए इसका तो आप नोब हुझे नोब जूलना मत भूलना हम से अभी प्यक्राइब क्लास चल रही है वहां पर हमसे बेसिक से पढ़ सकतें बात करें एक और को से में आई बना इसको बोला गया य सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर कितना आजाएगा 552 और इस तरह से उसका जो एवरेज है वो क्या हो गया 0.2 रन से बच्छा हो गया सिमपर इसलम प कम हो गया इसका मतलब हैं यहां पे लिगांगे कि कहा नी क्या हria कर देखा जाए यहां beta इस देए संथल्योब करो गया और पर आप इister oppose है तो थेरो पांच की बराबर ऑब आ तो यहां पी इस चैसे यहां पर ग। यहां पर एक हो गया शूभ बोला गया है the number of wickets taken by him before the last match last match के पहले किते विकेट लिए तो यहां पर किते विकेट लिए तो 35 की वैलो आप निकाल दीज़ें यहां पर तुसी इंपस लिवात है 35 को 5 से में कर देंगे 25 हो गया 15 16 और 17 तो दोस्तों यहां पर आंसर कितना जाएगा आप लोगा 175 पर अप्श speed match मतला हम उस पर चल्चा करेंगे ठीक है बाकी दोस्तों हम आपको मिलेंगे ठीक 12 बजे जहां पर डिसकस करने वाले हैं आज भी ररब प्यो मेंज का एक्सक्तेड टिसके बाद हम लोग मिलेंगे इसके बाद हम लोग मिलेंगे ठीक रात में रात में नौ बजे जहां पर आंगे के टम्हेंगेअ कफा लांट तो दोस्तो यूавरों कि यूज वडियों को विच कहुत बज़ सो विच्तेड नहीं झाल झाल झाल